हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE channel में। और चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अगला पार्ट। और उसके पहले पार्ट में जैसा कि हम लोग दो पार्ट पढ़ चुके हैं, RIGHTSDUTIESANDLIABILITESOFAUDITORS, और हम लोग तीसरे पार्ट में चलते हैं। चैनल पे यदि आपने पहली बार विजिट किया है और UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों ये जो सेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और auditing से जो भी क्वेश्चन बनने वाले हैं आने वाले एग्जाम के लिए, जैसा कि जनवरी सेकेंड वीक में एग्जाम होने वाला है, तो जो भी क्वेश्चन बनेंगे और जैसा कि सिलेबस में दिया है उसी के अकॉर्डिंग हम लोग चल रहे हैं। आप अच्छे से रिवीजन कम समय में कर सकते हैं। बिना देर के हुए चलिए हम लोग शुरू करते हैं। चैनल पे यदि आपने पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा रहा ये टॉपिक और कहाँ तक आपको ये कंसेप्ट जो है क्लियर हो गया। चलिए स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि दूसरे पार्ट में हम लोग यहाँ तक देख लिए थे और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि व्यवसाय को एक अंकेक्षक जो अंकेक्षण स्वीकारता है परंतु उद्योग विशेषज्ञता प्राप्त नहीं करता को चाहिए। ऑप्शन विशेषज्ञों को लगाना, दूसरा कह रहा है व्यवसायिक इकाई के मामलों की जानकारी लेना, तीसरा है इसके संबंध में प्रबंध की जानकारी लेना, या चौथा अन्य अंकेक्षकों की सहायता लेना। राइट आंसर बताइए। उससे पहले हम आपको एक्सप्लेनेशन दिखा देते हैं जिससे एक आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ क्या इसका आंसर होगा। देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है एक अंकेक्षक जो किसी व्यवसायिक संस्था का अंकेक्षण करना स्वीकार करता है परंतु उसे उस व्यवसाय एवं उद्योग की विशेषज्ञता या जानकारी उपलब्ध नहीं है, साथ ही वह इस तरह के व्यवसाय का अंकेक्षण करने जा रहा है, उसकी बारीकियों से अनभिज्ञ है, तो उसे उस व्यवसाय या उद्योग की संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर लेना चाहिए। ठीक है, जिससे क्यों प्राप्त कर लेना चाहिए, क्योंकि वह अंकेक्षण सही ढंग से कर लेगा, इसके लिए उसे जो भी जानकारी है उसे कंप्लीट कर लेना चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग आपको आंसर पता चल गया होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा व्यवसायिक इकाई के मामलों की जानकारी ले लेना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, लेखा परीक्षक की रिपोर्ट की आवश्यकताएं कंपनी अधिनियम दो हज़ार तेरह की किस धारा के अंतर्गत आता है? यदि आपने पहला या फिर दूसरा पार्ट देखा होगा तो उसमें ये जो है इससे रिलेटेड बताया गया है। सेक्शन जो भी है एक सौ बयालीस में क्या है, तिरालीस में क्या है, एक सौ उनतालीस में क्या है। ठीक है, ऑप्शन क्या क्या दे रहा है जो सेक्शन यानी धारा एक सौ चौवालीस, धारा एक सौ तैंतालीस, धारा एक सौ बयालीस या धारा एक सौ पैंतालीस। राइट आंसर बताइए इसका क्या होना चाहिए। एक्सप्लेनेशन पहले देखिए क्या कह रहा है। कंपनी अधिनियम दो हज़ार तेरह की धारा यानी सेक्शन एक सौ तैंतालीस के तहत यदि किसी कंपनी के लेखा परीक्षक कंपनी के सदस्यों को उनके द्वारा जांचे गए खातों और प्रत्येक वित्तीय विवरण या अन्य दस्तावेज पर एक रिपोर्ट देता है जिसको कंपनी के सामान्य बैठक के समक्ष प्रस्तुत करना आवश्यक होता है। तो किस धारा के अंतर्गत ये चीजें हैं? कंपनी की अधिनियम धारा जो दो हज़ार तेरह की धारा है एक सौ तिरालीस के तहत ही ये कंडीशन दिया गया है, ठीक है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि जो इसके राइट्स एंड ड्यूटीज़ हैं वो अंकेक्षक को किस धारा के अंतर्गत दिए गए हैं, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इसके पहले पार्ट को देखे होंगे तो आपको पता होगा, और यदि और यदि आपने नहीं देखा है तो पहले पार्ट से देख लीजिए। और दोस्तों इसी से रिलेटेड और हूबहू इसी तरह के ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने वाले हैं, तो थोड़ा सा आराम से कॉन्सेप्ट क्लियर करके सही से देखिएगा। यदि एक बार में नहीं समझ आता तो दोबारा देखिएगा, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है? कह रहा है जब एक सांविधिक लेखा परीक्षक वित्तीय विवरणों पर एक राय व्यक्त करता है, ठीक, तो उसके उत्तरदायित्वों का विस्तार होता है। ग्राहक के प्रबंधन निर्णय का अंतर्निहित ज्ञान, कंपनी के सॉल्वेंसी के लिए एक सतत जिम्मेदारी, कंपनी को दी गई सलाह के कार्यान्वयन में कार्य सक्रिय भागीदारी, और क्या कंपनी के परिचालन निर्णयों के परिणाम वित्तीय विवरणों में उचित रूप से प्रस्तुत किए गए हैं। तो एक्सप्लेनेशन पहले देख लीजिए। यहाँ पे बता रहा है कि एक सांविधिक लेखा परीक्षक कंपनी या सरकार के वित्तीय विवरणों और रिकॉर्ड की शुद्धता का कानूनी रूप से समीक्षा करता है और कंपनी के परिचालन निर्णयों के परिणाम वित्तीय विवरणों में उचित रूप से प्रस्तुत किए गए विवरणों पर राय व्यक्त करता है कि यह उचित रूप है या नहीं, ठीक है। तो इससे आपको आंसर मिल गया होगा, राइट आंसर इसका क्या होना चाहिए। तो जब एक सांविधिक लेखा परीक्षक वित्तीय विवरणों पर एक राय व्यक्त करता है तो उसके उत्तरदायित्वों का विस्तार होता है कि क्या कंपनी के परिचालन निर्णयों के परिणाम वित्तीय विवरणों में उचित रूप से प्रस्तुत किए गए हैं। राइट आंसर हो जाएगा option number four. Question number सत्रह कह रहा है कौन सा अनुभाग यानी सेक्शन या धारा कंपनी अधिनियम के अनुसार लेखा परीक्षकों के पारिश्रमिक को शामिल करता है। 142, अनुभाग 148, अनुभाग 143 या अनुभाग एक सौ उनतालीस। कंपनी के लेखा परीक्षक का पारिश्रमिक पहले लेखा परीक्षक के अलावा, ठीक है, इसको छोड़ के कह रहा है लेखा परीक्षक के अलावा, पहले जो लेखा परीक्षक है उसके अलावा कंपनी अधिनियम 2013 की धारा एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस के अनुसार अंशधारकों द्वारा सामान्य बैठक में निर्धारित किया जाता है, ठीक। जबकि कंपनी के प्रथम लेखा परीक्षक का जो पारिश्रमिक है वो निदेशक मंडल के द्वारा तय किया जाता है। तो ये चीज आप ध्यान देंगे।
तो राइट आंसर इसका क्या होगा? अनुभाग यानी कि सेक्शन 142 इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, यदि परीक्षण से पता चलता है कि कंपनी के प्रबंधन ने कंपनी के खातों में जानबूझकर अनियमितताएँ की है तो लेखा परीक्षक का कर्तव्य होगा। क्या कर्तव्य होगा? इसे अनदेखा करेगा क्योंकि यह भौतिक प्रकृति की नहीं है। इस तरह के अनियमितताएँ न दोहराने के लिए प्रबंधन को आगाह करेगा। भविष्य के ऑडिट के लिए अनियमितताओं पर ध्यान देना या आगे स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए अनियमितताओं के प्रभावों की जांच रिपोर्ट की गुणवत्ता और शेयरधारकों को सूचित करेगा। इन चारों ऑप्शन में क्या होगा? राइट आंसर आप बताएंगे। तो पहले एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। यदि किसी लेखा परीक्षक को परीक्षण से पता चलता है, यानी जब जांच करता है और उसे पता चलता है कि कंपनी के प्रबंधन ने कंपनी के खातों में जानबूझकर अनियमितताएं की है, तो लेखा परीक्षक को आगे स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए अनियमितताओं के प्रभाव की जांच या परीक्षण रिपोर्ट की गुणवत्ता को देखना तथा इसे अंशधारकों को सूचित करना चाहिए। तो आंसर आपको मिल गया होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आगे स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए अनियमितताओं के प्रभाव की जांच, रिपोर्ट की गुणवत्ता और शेयरधारकों को सूचित करेगा। यही जो है ऑडिटर का कर्तव्य होगा, यानी कि ड्यूटीज होगी। क्वेश्चन नंबर 19 है, चालू अंकेक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह नियमित अंतराल से आयोजित किया जाता है, यह प्रतिदिन आधार पर कार्यान्वित होता है, जब संगठन में अच्छी आंतरिक नियंत्रण प्रणाली विद्यमान हो तब इसकी आवश्यकता होती है, यह बहुत खर्चीली होता है। तो जैसा कि एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं कि पहले जान लीजिए कि चालू अंकेक्षण क्या होता है। ठीक, चालू अंकेक्षण का आशय ऐसे अंकेक्षण से आपसे पूछ सकता है कि चालू अंकेक्षण क्या होता है, यानी कंटिन्यूअस auditing क्या होती है। तो चालू अंकेक्षण का आशय ऐसे अंकेक्षण से है जिसमें अंकेक्षक अथवा उसके स्टाफ वर्ष भर हिसाब किताब की जांच करते रहते हैं। ठीक है, यानी कि कंटिन्यू चलता रहता है, अथवा निश्चित या अनुनिश्चित समयांतरों पर व्यापार काल के मध्य में आकर उस दिन के हिसाब किताब की जांच करते हैं। हो सकता है कि यह महीने भर में हो या फिर दो महीने पे हो, तीन महीने पे हो या फिर डेली बेसिस पे हो, इस तरह से इस तरह को जो जांच होती है इसको हम लोग चालू अंकेक्षण कहते हैं। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा आपका? कह रहा चालू अंकेक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन जो है सही नहीं है, एक इसमें से गलत है। तो आप लोगों ने देखा होगा राइट आंसर क्या हो जाएगा, जब संगठन में अच्छी आंतरिक नियंत्रण प्रणाली विद्यमान हो तब इसकी आवश्यकता होती है, ऐसा कोई कंडीशन नहीं है। और जैसा कि आज का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, अंकेक्षण कार्यक्रम का दोष है, ठीक है, क्या है? पहला चीज बता रहा है कि कठोरता, कठोरता यानी रिजिडिटी, नए क्षेत्र की उपेक्षा, योजनाबद्ध कार्य या ये सभी। तो थोड़ा सा इसके डिटेल्स में हम लोग देख लेते हैं क्या है डिटेल्स। अंकेक्षण कार्यक्रम के जो दोष हैं वो निम्न हैं। कौन कौन से हैं? नई तकनीक की समस्याओं का बहिष्कार, ठीक है, नए टेक्निक का जो समस्याएं आएंगी उनको बहिष्कार किया जाता है, कर दिया जाता है इसमें। लेखा परीक्षा कार्यक्रम छोटी कंपनियों के लिए अनुपयुक्त है। लेखा परीक्षा कार्यक्रम से धोखाधड़ी की संभावना बढ़ जाती है। अनुपयुक्त लेखा परीक्षा कार्यक्रम होने की संभावना कर्मचारियों को परेशान करती है, यानी कि यदि उपयुक्त नहीं है तो वो लेखा परीक्षा कार्यक्रम के संभावना जो भी कर्मचारी हैं उनको केवल परेशान करती है, उससे कुछ निकलने वाला नहीं है। रिजिडिटी है और योजनाबद्ध जो है इसका कार्य है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप लोगों ने आंसर समझ गए होंगे कि आंसर इसका क्या होगा, उपयुक्त सभी या फिर ये सभी इसके आंसर हो जाएंगे। तो दोस्तों आज की सेशन यहीं पे समाप्त होती है। कमेंट बॉक्स में बताइए किस तरह के ये क्वेश्चंस लगे और यही क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में देखने वाले हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले पार्ट में। जो भी बचे क्वेश्चन है अगले पार्ट में कवर कर लिए जाएंगे और RIGHTSDUTIESANDLIABILITESOFAUDITORS के जो क्वेश्चंस हैं और आने वाले क्वेश्चन हैं वो सभी खत्म हो जाएंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, तैयारी करते रहें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।